हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे pensioners, पूर्व सैनिकों और जवानों के लिए आज की बड़ी खबर के ऊपर। दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे हम लोग भूतपूर्व सैनिकों को जो अभी नई लेटेस्ट डेट आई है, जहाँ पे आपको चौबीस हज़ार से लेकर फिफ्टी सेवन थाउजेंड तक बेनिफिट मिल सकता है, कैसे मिलेगा उसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों, एक और इम्पॉर्टेंट अपडेट है pensioners की जो मई महीने की जो पेंशन है, अगर टाइमली नहीं एक्शन लिया तो होगी देरी। और pensioners को जो है 25 मई तक की समय सीमा दी है। और pensioners और पूर्व सैनिकों की जो रिकवरी है, जो pensioners और पूर्व सैनिकों का जो रिकवरी सिस्टम, जो पूर्व सैनिकों के लिए रिकवरी सिस्टम है, उस पर नया अपडेट आया दोस्तों, उसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के इस इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में। दोस्तों, चैनल पर आप पहली बार है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, पूर्व सैनिकों के लिए जो है, जो उनके बच्चे हैं उनको जो चिल्ड्रन अलाउंस मिलता है उसकी नई डेट आ चुकी है। और ये आप अक्टूबर और नवंबर अलग-अलग, अगर इलेवेंथ ट्वेल्थ में बच्चा पढ़ता है उसके लिए अलग डेट है, और ग्रेजुएशन कर रहे हैं उसके लिए अलग डेट है। तो जो हर महीने मिलता है बाईस, दो हज़ार बाईस का डेट आ चुकी है। तो इसमें आप अक्टूबर की डेट है जो कि इलेवेंथ ट्वेल्थ के बच्चे हैं, और नवंबर तक की डेट है। तो ये आपको जो है हर साल जो है 2000 से लेके जो है एक बच्चे पे 2000 तक का मिलता है। इसका पूरा का पूरा नोटिफिकेशन आया हुआ है, आप इसको ज़रूर देखें क्योंकि इससे काफ़ी बेनिफिट मिल सकता है। नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं pensioners के मई पेंश-, मई महीने की पेंशन में देरी होगी। किन pensioners को ऑलरेडी आपको पता है दोस्तों कि अप्रैल महीने में कई लोगों की, लगभग 58,000 लोगों की पेंशन जो है देरी से आई थी, और वो भी इसलिए आई थी क्योंकि सरकार ने वन टाइम एक तरीके से अनाउंस किया था कि जिन लोगों के डॉक्यूमेंट में प्रॉब्लम है उनको भी जो है मिल जाएगा। लगभग 58,000, अ, pensioners के लाइफ सर्टिफिकेट जो है sparsh में नहीं सबमिट थे, जिसकी वजह से जो है उनकी पेंशन देरी हुई थी, अप्रैल की पेंशन। अब एक बार फिर से दोस्तों सभी pensioners को जो है 25 मई तक की समय सीमा दी गई है। तब तक जो है इसको अगर नहीं इनका, अ, डॉक्यूमेंट ठीक होता तो मई की पेंशन में भी देरी आएगी। इसके अलावा दोस्तों अभी एक और रिकवरी वाला एक नया अपडेट आया है सभी pensioners और पूर्व सैनिकों के लिए कि अब जो है रिकवरी के जितने भी पहले एक्सेस पेमेंट के ऊपर थे वो सारे के सारे जो सर्कुलर्स हैं वो विड्रॉल कर ले कर रहे हैं। जो पहले कहा गया था कि एक तिहाई जो है पेंशन में से रिकवरी होगी, अब वो वापस ले लिया गया है और ये एक अच्छी खबर है। आप देख सकते हैं जितने भी पुराने रिकवरी के जो सर्कुलर से वापस ले लिए गए हैं और इसके रिकवरी का कोई और सिस्टम देखा जाएगा, लेकिन डायरेक्ट जो है पेंशन से रिकवरी नहीं होगी। इसके अलावा और भी रिकवरी के कुछ रूल्स बनाए जा रहे हैं, बट अभी ये है कि कहीं गलती से अगर पेंशनर्स के खाते में या सर्विंग एम्प्लॉय खाते में कोई पैसा गवर्नमेंट की तरफ से आता है और वो पाँच साल तक उनके पास रह जाता है तो पाँच साल के बाद से वो रिकवरी नहीं कर सकते। इसी तरीके से बहुत सारे नियम आ रहे हैं, लेकिन ये है कि जिन लोगों को रिकवरी का डर था, अभी रिकवरी के जितने भी सर्कुलर्स हैं उसको वापस लिए गए हैं। दोस्तों ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट सभी पूर्व सैनिकों, पेंशनर्स और भूतपूर्व सैनिकों के लिए। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.